नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आज है क्लास नंबर नाइन्थ। आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज के जो छात्र हैं उनकी परीक्षा यानी कि सेशन 2021 और 22 में जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने वाले हैं या फिर आप कह सकते हैं जो आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन होने वाले हैं, उसके बारे में आज की इस वीडियो में बात करेंगे। आने वाले एग्जाम के लिए आपकी काफ़ी हेल्पफुल ये सारे क्वेश्चन होंगे जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और आपकी जानकारी के लिए भी मैं आप बता दूँ कि ये सारे क्वेश्चन पिछले कई सालों में कई बार रिपीट हुए हैं। हालांकि मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, वही टॉप लेवल क्वेश्चन मैं प्रोवाइड करता हूँ जो कि कई बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। चलिए बिना देर के वीडियो में आगे बढ़ेंगे और आपको कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आंसर सहित हम आपको पूरी क्वेश्चन सीरीज यानी आज की क्लास स्टार्ट करेंगे। और आपकी जानकारी के लिए भी बता दें कि इस चैनल के माध्यम से सभी यूनिवर्सिटी और सभी क्लासेज की, चाहे वो सब्जेक्ट हो वाइज, चाहे B A, B S C, B com, Hindi, English, sociology या फिर सोशोलॉजी हो या फिर हिस्ट्री आप कह सकते हैं, या फिर बी एस सी में जो भी आपका बॉटनी, जूलॉजी और अदर सब्जेक्ट है उसके बारे में हम बात करेंगे। बहुत सारे important question day by day by हम वीडियो लेकर आएंगे, आपको बताएंगे। लेकिन आज के इस वीडियो में बात करेंगे हम बीए हिंदी मॉडल क्वेश्चन के बारे में। तो चलिए बिना देरी के वीडियो में स्टार्ट करते हैं। और आज की इस वीडियो में जो पहला क्वेश्चन है हिंदी का, यानी कि हिंदी में आप सभी को मालूम है कि दो पार्ट होते हैं, यानी कि हिंदी फर्स्ट पेपर और हिंदी सेकेंड पेपर। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हिंदी कौन से पेपर के बारे में, सेकेंड पेपर के बारे में। तो चलिए बिना देरी के भी स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हम देखते हैं कौन सा है। पहला क्वेश्चन है जयशंकर प्रसाद से संबंधित पहला क्वेश्चन है। और इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन होने वाले हैं आप सभी को मालूम है किसके बारे में होने वाले हैं, जो कि आप आगे देखेंगे ही। पहला क्वेश्चन है कि जयशंकर प्रसाद का जन्म किस सन में हुआ था। तो जिन छात्रों का राइट आंसर मालूम हो क्वेश्चन का आंसर जरूर करेंगे। फिलहाल चाहे वो गलत हो या राइट हो, आप लोग कमेंट में जरूर लिखिएगा क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। बिना देरी के इस क्वेश्चन का हम आंसर आप लोग को बताएंगे कि जयशंकर प्रसाद का जो जन्म है वो अट्ठारह सौ नवासी ईस्वी में हुआ था, यानी कि इसमें से राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। तो ये सारे टॉप लेवल के क्वेश्चन ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि जयशंकर प्रसाद जी का जन्म कब हुआ था, ठीक है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कामायनी किसका महाकाव्य है। ऑप्शन मिल जाएंगे नागेंद्र, जय शंकर प्रसाद, रामचंद्र शुक्ल, अज्ञेय। तो कामायनी जो है महाकाव्य वो जयशंकर प्रसाद जी का है, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे। कामायनी बहुत ही कमाई, मैं आपके गा, मैं गारंटी के साथ ये कह सकता हूँ कि जयशंकर प्रसाद से संबंधित वह कामायनी इनकी जो महाकाव्य है या फिर रचना है, ठीक है, इनसे संबंधित चार से पाँच नंबर के क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आना ही आना है, तो आप रट लीजिएगा, ठीक है। ओके, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सावन पंचक की रचना कब हुई। ऑप्शन मिल जाएंगे उन्नीस सौ पंद्रह, उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ छः और उन्नीस सौ सत्रह। तो सावन पंचक रचना कब हुई थी, उस सन का नाम है उन्नीस सौ छः ईस्वी में हुई थी, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। क्लिक करेंगे सी पे। बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जयशंकर प्रसाद की प्रथम पुस्तककार रचना कौन सी है, ठीक है, पुस्तककार। फिलहाल क्वेश्चन में तो कुछ मिस टाइप हुआ है, ठीक है। तो उसके लिए मैं आपको सही क्वेश्चन का आंसर बताता हूँ, यानी कि सही क्वेश्चन पढ़ता हूँ। लिखा है कि जयशंकर प्रसाद की प्रथम, ठीक है, पुरस्कार रचना कौन थी, ठीक है, पुस्तककार या पुरस्कार रचना, यहाँ पर दो कॉमन क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है, तो आप ध्यान में रखिएगा। हो सकता है यहाँ पर आ जाए आपके प्रथम पुरस्कार या फिर पुस्तककार, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, उसका राइट आंसर एक ही होगा जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इस क्वेश्चन का इन ऑप्शनों में से लहर, उर्वशी, आंसू, अनामिका में से जो राइट आंसर होता है वो होता है ऑप्शन नंबर बी उर्वशी, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। क्लिक करेंगे हम किस पे, बी नंबर उर्वशी पे, ओके। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कामायनी की, की, के कितने पुरुष पात्र हैं, ठीक है, ऑप्शन छः चार दो सात। तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा कामायनी की जो पुरुष पात्र की जो संख्या है वो है दो, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। टिक करेंगे सी पे, ओके। बढ़ेंगे अब हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि अगला क्वेश्चन था कि इसमें कितने पात्र हैं, तो अगला क्वेश्चन है यानी कि छः नंबर क्वेश्चन है कि अयोध्या का उद्धार किसकी कृति है। बहुत ही टॉप लेवल का ये भी क्वेश्चन है, इस बार एग्जाम में आपके आ भी सकता है कि अयोध्या का उद्धार किसकी कृति है। ऑप्शन आपको मिल ही जा रहे हैं कि ये सारे जो कवि हैं या फिर जो लेखक इनके बारे में ऑप्शन मिल जाएंगे। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर मैं आपको बता दूं कि राइट आंसर आप सभी को मालूम है कि हो जाएगा जयशंकर प्रसाद जी, इसलिए क्लिक करेंगे हम ए नंबर राइट आंसर करेंगे, ठीक है, जयशंकर प्रसाद। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि चंद्रगुप्त के बड़े पुत्र का क्या नाम था। ये जो इनका महाकाव्य या फिर आप कह सकते हैं इनकी कृति के बारे में पूरा वर्णन किया गया है, उसमें का ये क्वेश्चन बन रहा है कि समुद्रगुप्त के पुत्र बड़े पुत्र का क्या नाम था। ऑप्शन मिल जा रहे हैं आपको चंद्रगुप्त, शिखर स्वामी, रामगुप्त और स्कंदगुप्त। तो सेवन नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी नंबर शिखर स्वामी। क्लिक करेंगे हम शिखर स्वामी पे, ओके। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि चित्राधार किसकी कृति है? जयशंकर प्रसाद की, रामचंद्र शुक्ल की, नारेंद्र की, निराला जी की। तो चित्राधार जो है वो जयशंकर प्रसाद जी की कृति या फिर रचना है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक पे क्लिक करेंगे, ओके। अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि ध्रुव स्वामिनी किसकी पत्नी थी। पहले हम सेकंड क्वेश्चन पे अगले यानी इससे पहले क्वेश्चन पे देखें, कहीं मिस तो नहीं हुआ एक आध क्वेश्चन। तो हम नाइन्थ नंबर क्वेश्चन पे आ जाए। नाइन्थ क्वेश्चन नंबर ये कह रहा है कि ध्रुव स्वामिनी किसकी पत्नी थी? पुरोहित की, शकराज की, चंद्रगुप्त की, डी नंबर रामगुप्त की। तो ध्रुव स्वामिनी से संबंधित कुछ ना कुछ क्वेश्चन आ ही जाएंगे, चाहे एक ही क्वेश्चन आए, ध्यान में रखिएगा। तो ध्रुव स्वामिनी जो पत्नी थी वो थी जयशंकर, सॉरी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा रामगुप्त, यानी कि डी नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा रामगुप्त। ध्रुव स्वामिनी की पत्नी थी, रामगुप्त की पत्नी थी, ठीक है, ध्रुव स्वामिनी। ओके, क्लिक करेंगे किस ऑप्शन पे, ऑप्शन नंबर डी पे टिक कर लीजिए आप लोग, ठीक है।
अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, यानी कि ऑप्शन क्वेश्चन नंबर टेंथ पे लिखा है कि ब्राह्मण केवल धर्म से भयभीत होता है, यह कथन किसका है? ध्रुवस्वामी, स्कंद, चंद्रगुप्त, पुरोहित, रामगुप्त। तो ब्राह्मण केवल धर्म से भयभीत होता है, ये कथन जो है वो है पुरोहित का, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पे क्लिक करेंगे। किस पे क्लिक करेंगे? सी पे टिक करते हैं। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, यानी कि ग्यारह नंबर क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि निम्न में से राम प्रसाद जी का एकांकी नाटक कौन है? झरना, कामायनी, एक घूंट आंसू। तो जो निम्न में से रामगुप्त जी की जो एकांकी नाटक है, ठीक है, वो कौन सी है? तो इसमें ऑप्शन आपको मिल ही जा रहे हैं, इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर कामायनी। ओके, कामायनी पे हम क्लिक करेंगे। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? लिखा है कि कामायनी का अंगी रस कौन सा है? नंबर एक करुण, वात्सल्य, शाक्त और डी नंबर शांत। तो कामायनी का अंगी रस कौन सा है? इसमें ऑप्शन मिल ही गए, तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाए, यानी कि बारह नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि शांत। ध्यान में रखिएगा, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन ये भी है। ठीक है, जो भी क्वेश्चन आपको अच्छे लगे या फिर आपको लगे बहुत इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपको बता ही देता हूँ, तो आप नोट डाउन या फिर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, जो कि आप बाद में भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, लिखा है कि प्रसाद कृत प्रेम पथिक किस भाषा में है? नंबर एक मगही, अवधि, ब्रज, भोजपुरी। तो प्रसाद कृत जो है प्रेम पथिक किस भाषा में है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number option number C, यानी कि ब्रज। ठीक है, ब्रज में है, ब्रज भाषा में है। क्लिक करेंगे सी पे। ओके, हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रेम पथिक का खड़ी, फिर सॉरी यहाँ पर क्वेश्चन फिर से हम पढ़ेंगे। लिखा है कि प्रेम पथिक का खड़ी बोली में अनुवाद किसने किया? तो ऑप्शन आपको मिल ही जा रहे हैं और राइट आंसर आप सभी को भी मालूम है, याद रखिएगा क्वेश्चन प्रेम पथिक खड़ी बोली में अनुवाद श्री जयशंकर प्रसाद जी ने किया था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। ओके, अगला क्वेश्चन है कि लहर की रचना कब हुई थी? 1950 में, 1921 में, 1936 में, 1933 में। तो लहर जो कि श्री जयशंकर प्रसाद जी की जो रचना है लहर, उसकी जो रचना हुई थी वो सन 1933 में हुई थी। ठीक है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ओके, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से जयशंकर प्रसाद की कौन सी कृति है? नंबर एक जापान, अनंत, उर्वशी, इनमें से कोई नहीं। तो निम्न में से जो जयशंकर प्रसाद की जो कृति है वो है ऑप्शन नंबर, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर उर्वशी। ठीक है, इनमें से बात हो रही है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि शकराज की प्रेयसी का क्या नाम था? गंगा, मंदा, ध्रुवस्वामिनी, कोमा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कोमा। ठीक है, शकराज की प्रेयसी का नाम था कोमा। राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। ठीक है, आप लोग डी पे क्लिक कर लीजिएगा।
बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि ध्रुव नाटक की नायिका कौन है? बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है, तो याद रखिएगा ये क्वेश्चन बहुत ही टॉप लेवल का है। लिखा है क्रोमा श्रेया ध्रुव स्वामिनी मंदाकिनी। तो ध्रुव स्वामिनी नाटक की जो नायिका है वो है खुद ही ध्रुव स्वामिनी है, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, याद रखिएगा ध्रुव स्वामिनी, नायिका ध्रुव स्वामिनी ही है। अगला क्वेश्चन है कि महाराणा का महत्व की रचना कब हुई? यानी कि महाराणा का महत्व एक रचना है जो कि जयशंकर प्रसाद जी की ही है, आपको मालूम ही है। तो इसकी जो रचना है वो कब हुई थी? तो ऑप्शन आपको मिल ही जा रहे हैं कि 1914, 1913, 1911, 1915। राइट आंसर हो जाएगा 1914, इसलिए हम क्वेश्चन पर राइट आंसर क्लिक करेंगे ए नंबर। ठीक है दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि प्रेम राज्य किसकी रचना है? रामधारी दिनकर जी की, पंत की, जयशंकर प्रसाद की, अज्ञेय की। तो प्रेम राज्य एक कृति है या फिर आप कह सकते हैं एक रचना है जो कि श्री जयशंकर प्रसाद जी की है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, सी। क्लिक करेंगे हम किस ऑप्शन पे, सी पे। ओके, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में फाइनली मैंने इंक्लूडेड किए थे जयशंकर प्रसाद से संबंधित पूरे टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल हैं। ठीक है, और भी इनसे क्वेश्चन, इनसे संबंधित क्वेश्चन बनते हैं जो कि इस वीडियो में, इस यानी कि इस सीरीज में क्लास में हमने रखे हैं, लेकिन ये सारे जो क्वेश्चन और भी हैं इसमें से, ये हम आने वाले दिनों में जब वीडियो अपलोड करेंगे पूरे टॉप फिफ्टी क्वेश्चन की या फोर्टी क्वेश्चन की, तो उसमें हम बात करेंगे टॉप लेवल क्वेश्चन के और भी बारे में। लेकिन ये जो ट्वेंटी थे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने वाले आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल हैं, तो रट लीजिएगा। कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव है तो बेशक कमेंट करके पूछिएगा। किसी सब्जेक्ट का मॉडल क्वेश्चन पेपर चाहिए तब भी पूछिएगा कमेंट में आप लोग, और Telegram चैनल से जुड़ जाइए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।